संसद के दोनों सदनों में आज लगातार पाँचवें दिन विपक्ष के हंगामे के कारण कामकाज में रुकावट, दोनों सदनों की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित। युवा प्रतिभाओं को नवाचार के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से गुवाहाटी में चल रहा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा कि एक साल के कार्यकाल में राज्य सरकार ने ऐतिहासिक काम करते हुए मोदी की गारंटी को पूरा किया। और चक्रवात फेंजल के कारण तमिलनाडु और पुडुचेरी में भारी बारिश, इसके प्रभाव से छत्तीसगढ़ के मौसम में भी आया बदलाव। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार, मैं हूँ लीना साहू। अब समाचार विस्तार से। संसद के दोनों सदनों में आज लगातार पाँचवें दिन विभिन्न मुद्दों पर विपक्ष के हंगामे के कारण कामकाज में रुकावट आई। दोनों सदनों की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। विपक्ष ने एक प्रमुख व्यापारिक समूह के खिलाफ कथित रिश्वतखोरी के आरोपों और उत्तर प्रदेश के संभल में हिंसा सहित विभिन्न मुद्दों को लेकर हंगामा किया। इस कारण कार्यवाही पहले दोपहर बारह बजे तक और फिर दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। लोकसभा की कार्यवाही सवेरे शुरू होते ही विपक्षी सांसद एक व्यापारिक समूह के खिलाफ कथित रिश्वतखोरी के आरोपों, संभल में हिंसा और मणिपुर की स्थिति सहित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की मांग को लेकर खड़े हो गए। अध्यक्ष ओम बिरला ने प्रश्नकाल शुरू करने की कोशिश की, लेकिन विपक्ष की नारेबाजी जारी रही। कांग्रेस, वाम दलों और डीएमके के कई विपक्षी सदस्य सदन के बीचों बीच आकर नारे लगाने लगे। इसके बाद अध्यक्ष ने कार्यवाही बारह बजे तक स्थगित कर दी। जब कार्यवाही दोबारा शुरू हुई तब भी विपक्ष का हंगामा जारी रहा। शोर शराबे के बीच जहाजरानी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने तटीय जहाजरानी विधेयक 2024 पेश किया। पीठासीन अधिकारी ने विभिन्न मुद्दों पर विपक्ष के स्थगन नोटिस को नामंजूर कर दिया और हंगामा कर रहे सदस्यों से अपील की कि वे सदन की कार्यवाही सुचारू रूप से चलने दें, लेकिन विपक्ष पर इसका कोई असर नहीं हुआ। वे एक व्यापार, व्यापारिक समूह के खिलाफ कथित रिश्वतखोरी, संभल में हिंसा और मणिपुर की स्थिति सहित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की मांग करते रहे। अध्यक्ष ओम बिरला ने प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की, लेकिन विपक्ष का हंगामा जारी रहा।
उधर राज्यसभा में भी विपक्ष ने इन्हीं मुद्दों को लेकर हंगामा किया। कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी, डीएमके के सदस्यों के हंगामे के बीच सभापति जगदीप धनखड़ ने प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की, लेकिन यह संभव नहीं हो पाया। इसलिए सदन की कार्यवाही दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। इससे पहले सवेरे जब कार्यवाही शुरू हुई, तब सभापति ने विपक्षी सांसदों द्वारा दिए गए स्थगन नोटिस को खारिज कर दिया। सभापति ने सदस्यों से सदन की कार्यवाही चलने देने का आग्रह किया, लेकिन शोर शराबा जारी रहा। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने संसद के कामकाज में रुकावट डालने के लिए विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। संसद के बाहर आज संवाददाताओं से बातचीत में श्री सिंह ने कहा कि संसद की कार्यवाही में इस प्रकार व्यवधान डालना जनता के पैसों की बर्बादी है।
ये विपक्ष को लोकतंत्र में भरोसा नहीं है, कांग्रेस पार्टी सहित। अगर लोकतंत्र में भरोसा होता तो जनता की गाढ़ी कमाई को एडजॉर्न करा करके ये जनता के हक की मारी है, जनता का हक है। आखिर संसद बना काहे के लिए है? संसद में अगर जनता के लिए चर्चा नहीं होगी तो ये शोर मचाने के लिए होगा। ये दुखद घटना है, ये होना नहीं चाहिए।
उधर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मनीष तिवारी ने कहा कि सरकार को एक प्रमुख व्यवसायी पर रिश्वतखोरी के आरोपों सहित विभिन्न मामलों पर विपक्ष के स्थगन प्रस्तावों को स्वीकार करना चाहिए। उन्होंने सरकार पर संसद में जानबूझकर चर्चा नहीं होने देने का आरोप लगाया।
And those connotations are, what are the signals that it sends about India's uh, business environment? Is it accentuated by extraneous considerations, number one? Number two, if the American regulators could act, were the Indian regulators sleeping? Who uh, regulates the regulator? It is only Parliament. And so therefore it is extremely unfortunate that government deliberately does not want a discussion. They don't want the house to run because the responsibility of running the house is of the government.
विपक्ष के हंगामे पर भाजपा सांसद अरुण गोविल ने कहा कि विपक्ष क्या उदाहरण पेश करना चाहता है। विरोध प्रदर्शन का एक सभ्य तरीका होना चाहिए, ये बेहद निंदनीय है। केंद्रीय राज्य मंत्री जयंत चौधरी ने विपक्ष द्वारा संसद की कार्यवाही में लगातार व्यवधान पैदा करने को लेकर चिंता जताई है। संसद के बाहर आज संवाददाताओं से बातचीत में कांग्रेस पर लोकतंत्र में विश्वास न रखने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि स्कूल सुरक्षा से जुड़े महत्वपूर्ण विषय पर भी विपक्ष ने चर्चा नहीं होने दी। उन्होंने कहा कि स्कूल में बच्चों की मानसिक सुरक्षा, साइबर सुरक्षा और जीरो टॉलरेंस की नीति को लागू करना जरूरी है। उन्होंने बताया कि कुछ राज्यों ने अभी भी इसे जारी लेकर जारी गाइडलाइन स्कूलों में लागू नहीं किए हैं।
उम्र में वो स्कूली सिस्टम में उनके माता पिता उनको सौंप देते हैं, इस विश्वास के साथ वो बच्चे सुरक्षित रहेंगे और उनकी देखभाल के लिए, प्रबंधन के लिए और अकाउंटेबिलिटी के लिए ये गाइडलाइन इशू हुए हैं। लेकिन कई राज्यों ने अभी तक इन गाइडलाइंस को इम्प्लीमेंट नहीं किया। इन गाइडलाइंस के माध्यम से जो साइको सेफ्टी है, साइबर सिक्योरिटी है, जीरो टॉलरेंस हमें बिल्ड करना है सिस्टम में, जवाबदेही हमें लानी है, इन सारी चीजों के लिए हमने पूरा प्रोसेस, प्रक्रिया, प्रणाली विकसित की है। अभी भी देश के कई राज्यों ने इसको, इसका पालन नहीं किया। झारखंड, कर्नाटक, केरल कुछ ऐसे राज्य जिनका मैं नाम ले रहा हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि वहां की राज्य की सरकार, शिक्षा विभाग इस पर पहल करे।
गौरतलब है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने स्कूली बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिकोण से एक व्यापक स्कूल सुरक्षा नीति तैयार की है और इसका उद्देश्य आपदा जोखिम को कम में कमी लाना है। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव यानी आईआईएसएफ के दसवें संस्करण का आयोजन आईआईटी गुवाहाटी में चल रहा है। चार दिसंबर तक चलने वाला इस महोत्सव के इस वर्ष की थीम भारत को विज्ञान और प्रौद्योगिकी आधारित वैश्विक मैन्युफैक्चरिंग हब में बदलना रखा गया है। यह महोत्सव भारत की वैज्ञानिक उपलब्धियों को प्रदर्शित करता है, सहयोग को बढ़ावा देता है और युवा प्रतिभाओं को नवाचार के लिए प्रेरित करता है। आइए देखते हैं एक रिपोर्ट।
राजधानी गुवाहाटी में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। 30 नवंबर से शुरू हुआ महोत्सव मंगलवार तक चलेगा। आईआईटी गुवाहाटी में आयोजित इस महोत्सव का उद्देश्य सभी के द्वारा विज्ञान के जश्न को मनाना है। ये महोत्सव अपने रचनात्मक कार्यक्रम और गतिविधियों के जरिए देश और विदेश के लोगों और वैज्ञानिक समुदाय को एक साथ आने और एक साथ काम करने का अवसर प्रदान कर रहा है। इस कार्यक्रम में पूरे देश के 4000 से अधिक छात्र शामिल हो रहे हैं। ये महोत्सव प्रदर्शनियों, कार्यशालाओं और इंटरैक्टिव सत्रों के जरिए विज्ञान समाज और नवाचार को सार्थक तरीके से जोड़ने का काम कर रहा है। इसके लिए महोत्सव के दौरान व्यस्त कार्यक्रम तैयार किया गया है।
इसमें काफ़ी अच्छे रिसर्च प्रोजेक्ट्स थे, बहुत सारे रिसर्च प्रोजेक्ट थे जो कि फ्यूचर लेवरेज के हिसाब से या फ्यूचर पर्सपेक्टिव के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी अच्छे थे। एंड स्टूडेंट्स के एंड स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ऑफकोर्स मतलब हमारे नॉलेज इनलाइटमेंट में तो अच्छा था ही, और काफ़ी हम जैसे यंग स्टूडेंट्स होते हैं जो कि स्टार्टअप्स या आइडियाज़ में बहुत ज़्यादा बिलीव रखते हैं, तो हमें उनका इम्प्लीमेंटेशन एक्चुअली में यहाँ पे दिखा था और हमें लगता है कि हमारा जो टेक्निकल नॉलेज है या जो और है वो हम इनके साथ इंटीग्रेट करके मे बी इसको एक लार्जर स्केल पे ले जा सकते हैं।
यहाँ पे जो लोग आए हैं they are from various fields, तो सीइंग की साइंस का एप्लीकेशन एंड सीइंग कि India can be leader in such a field is really really great. And जिन भी इंस्टीट्यूट से लोग आए हैं, the research they are doing, उस, उसका एक्सपोजर मिला हमें, and that's really great to see how India is doing.
भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव में अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक समुदाय आपस में विचारों का आदान प्रदान कर रहा है। साथ ही साइंस बियॉन्ड बॉर्डर्स जैसे विषयों के माध्यम से वैश्विक सहयोग पर भी जोर दे रहा है। इस विज्ञान महोत्सव के दौरान अलग अलग तरीके के थीम आधारित कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया है, जिसमें चंद्रयान, चंद्रयान का संग्रहालय, विज्ञान प्रौद्योगिकी, रक्षा, अंतरिक्ष प्रदर्शनी, make in India, make for the world, global manufacturing summit, Pragya Bharat, Viksit Bharat दो के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में नई सीमाएँ, एसएनटी हैकथॉन और युवा वैज्ञानिक कॉन्क्लेव शामिल हैं।
खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
डिजिटल बैंकिंग का है जमाना, टाइम है बचाना। डिजिटल बैंकिंग है आसान, करो चाहे कोई भुगतान, एनी टाइम एनीवेयर, सेफ है, फास्ट है, हर पेमेंट उंगलियों पे सेट है। लेन देन के हैं ऑप्शंस कई, आईएमपीएस, एनईएफटी, यूपीआई भी। 24 घंटे करते ये काम, पेमेंट आसान और रहे आराम। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। राज्य की विष्णुदेव सरकार 13 दिसंबर को अपने कार्यकाल का एक वर्ष पूरा कर लेगी। इस परिप्रेक्ष्य में पत्रकारों से बात करते हुए उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा कि एक साल के दौरान राज्य सरकार ने ऐतिहासिक काम किया है और यह साल उपलब्धियों से भरा रहा।
और इन एक सालों में विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में जो काम हुआ है, मोदी की एक एक गारंटी पूरा करने की दिशा में जो कदम उठाए गए हैं, वो बताता है कि ये एक साल उपलब्धियों से भरा रहा है।
उप मुख्यमंत्री ने राज्य सरकार द्वारा किए गए कार्यों का उल्लेख करते हुए कहा कि सभी वायदे पूरे किए गए हैं।
महतारी वंदन की राशि देने का मामला हो, 12 लाख किसानों को दो साल का रुका हुआ बोनस देने का मामला हो, इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल धान की कीमत देने का मामला हो, एक मुश्त राशि देने का मामला हो, चाहे पीएससी घोटाले का सीबीआई जाँच का मामला हो, तेंदू पत्ता के बोनस का मामला हो, ये सारे बड़े वायदे हमने एक साल में पूरे किए हैं। जो
एक अन्य सवाल के जवाब में श्री साव ने कहा कि कांग्रेस के राष्ट्रीय तथा राज्य स्तर के नेता अपनी पहचान बनाने के संघर्ष कर रहे हैं और जनता ने उन्हें पूरी तरह से नकार दिया है।
बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम हिस्से में हवा का दबाव कम होने की वजह से आए चक्रवात फेंजल के कारण तमिलनाडु और पुडुचेरी में भारी बारिश हो रही है। चक्रवात फेंजल का असर अब पुडुचेरी और तमिलनाडु के अलावा दूसरे राज्यों में भी देखने को मिल रहा है। इसका असर कर्नाटक पर भी पड़ा है और मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक राज्य के विभिन्न जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई है। कर्नाटक के कुछ जिलों में बारिश का येलो अलर्ट भी घोषित किया गया है। उधर आंध्र प्रदेश में भी चक्रवात फेंजल का असर देखने को मिल रहा है। विशाखापट्टनम के समुद्र तट पर ऊँची लहरें उठ रही हैं और तेज हवाएँ चल रही हैं। मौसम विभाग ने दक्षिण आंध्र प्रदेश और केरल में मूसलाधार बारिश की आशंका जताई है। आईएमडी की ओर से रेड अलर्ट जारी होने के बाद केरल के वायनाड में सभी शैक्षणिक संस्थान आज बंद रहे। वहीं केरल के लिए जारी रेड अलर्ट के मद्देनजर राज्य के राजस्व मंत्री के राजन ने स्थिति की समीक्षा बैठक भी ली। इस चक्रवात का असर छत्तीसगढ़ के मौसम पर भी देखने को मिल रहा है। बीते दो दिनों से राजधानी रायपुर के अलावा अन्य कई क्षेत्रों में हल्की बारिश के साथ बदली छाई हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों तक राज्य के मौसम में विशेष बदलाव के आसार नहीं हैं। लोक सेवा प्रसारक दूरदर्शन ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कदम रखते हुए वेव्स की शुरुआत की है। ये डिजिटल मीडिया ओटीटी दर्शकों को संपूर्ण इंफोटेनमेंट का सिस्टम देता है। अगर आपको भी चाहिए फ्री में शानदार कंटेंट तो आज ही आप अपने प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कीजिए। इस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर DD NEWS CHHATTISGARH के प्रादेशिक समाचार का भी सीधा प्रसारण देख सकते हैं। तो आज ही क्यूआर कोड स्कैन करके डाउनलोड करें वेव्स ऐप। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।